अस्सलाम वालेकुम। इस दुआ के साथ कि आप सब बखैरियत हों। अल्लाह की ख़ास रहमतें, बरकतें और अनायतें आप सब पर मेहरबान हों। मेरी दिली दुआएँ और नेक तमन्नाएँ आप सब सुनने वालों के साथ हैं। Mix Vegetables Pulao बनाने के लिए गाजरें देखें मैंने इस तरह काटी हैं और जो गाजरों के अंदर हार्ड सा पीस था उसको निकाल दिया। यहाँ पर दही बल्ले बनाए हुए हैं। वैसे तो मैं छलनी से दही बल्ले बनाती हूँ। ये साइड पर आप देख सकते हैं कि मैं इसको हाथ से ही जो है पोर करके ये बल्लियाँ बेसन की बनाई हैं मैंने और इनको पानी में सोख करके रखा है और फिर इसका पानी छान लिया है और इसको इस तरह किसी खुले कैलेंडर में डाल के थोड़ी देर के लिए रख देना है। लास्ट व्लॉग में बहुत सी सिस्टर ने Mix Vegetables Pulao की recipe का कहा तो वही मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। एक एक टेबल स्पून ज़ीरा सूखा धनिया, इसको आपने देखा मैंने ड्राई रोस्ट कर लिया है। सात से आठ लौंग लिए हैं। हाफ टेबल स्पून साबुत सफ़ेद ज़ीरा हमने इसमें डालना है और इसमें तकरीबन थोड़ी सी होल ब्लैक पेपर डालनी है। अगर आप ज़्यादा खाते हैं तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं। दो से तीन हरी इलायचियाँ, एक बड़ी इलायची या काली इलायची और दालचीनी का थोड़ा सा टुकड़ा डाल लें। मेरे पास साबुत नहीं है तो पाउडर ही डाल रही हूँ मैं दालचीनी का, यानी cinnamon powder. Salt to taste डालना है और जो ज़ीरा सूखा धनिया ड्राई रोस्ट किया मैंने उसको थोड़ा सा ठंडा करने के बाद मैंने ग्राइंड कर लिया। आपने देखा प्याज को मैंने तड़का लगाने के लिए रखा और जितना जिंजर गार्लिक हरी मिर्चें मैंने आपको दिखाई इसको मैंने ग्राइंडर में पीस लिया। चावलों के लिए प्याज हमेशा अच्छा खासा जो है उसको ब्राउन किया जाता है और जब अच्छा वो तला गया तो उसमें आपने देखा मैंने जिंजर गार्लिक हरी मिर्चें जो ग्राइंड की थी वो डाली और थोड़ी देर भूनने के बाद उसमें टमाटर और जो मसाले मैंने आपको पहले दिखाए हैं वो सारे इसमें डाल देने हैं और थोड़ी देर थोड़ा पानी का छींटा इसमें लगाना है और कवर करके हमने इसको थोड़ी देर के लिए पकाना है ढक कर, ताकि जो टमाटर हैं वो थोड़े सॉफ्ट हो जाएं। और ये देखें टमाटर के जो छिलके हैं वो कितनी आसानी से रिमूव हो जाएंगे। आ, दो टुकड़े करके डाले हैं ताकि इसके छिलके उतारने में हमें आसानी हो। और चूँकि ये कवर करके हमने थोड़ी देर पकाए हैं तो इसमें थोड़ा सा पानी भी था और उसकी स्टीम से टमाटर जो हैं वो काफ़ी सॉफ्ट हो गए हैं। और छिलके रिमूव करके आप जब देखें इनको प्रेस करेंगे तो टमाटर जो हैं आ, वो काफ़ी सॉफ्ट हो गए हैं। और लेकिन फिर भी थोड़ा सा टमाटर हार्ड ही होता है तो चम्मच से उसको प्रेस कर कर के आपने आ, उसको गला सा लेना है, क्योंकि चावलों में वो ढेला सा बना टमाटर का अच्छा नहीं लगता। और इसमें हाफ कप मैंने पैटी पोए यानी जो छोटे वाले मटर होते हैं मीठे वाले वो डाले हैं और हम फ्रोज़न ही यूज़ करते हैं, आप चाहें तो फ्रेश इस्तेमाल कर सकते हैं। और आपने देखा हरी मिर्च मैंने इसमें डाली है।
मटर डालकर मीडियम टू हाई फ्लेम पर इसको हमने दो से तीन मिनट भून लेना है ताकि मटर जो हैं वो थोड़े से आ, तले जाएं या भुने जाएं। और जो गाजरें और आलू कट किए हुए थे, आपने देखा जूलियन कट किया हुआ है, आपकी मर्ज़ी है, जैसे मर्ज़ी आप इसको काट सकते हैं। और अबाउट मिक्सी इसमें करना है और वन एंड हाफ़ कप है मेरे पास चावलों का और उस हिसाब से ढाई कप मैंने इसमें पानी का डाल दिया है और लो फ्लेम पे मैंने इसको रख कर पकाना है। जब चावलों के लिए पानी हम डालते हैं तो फ़ौरन से ही उसमें बॉयल आ जाता है तो हम चावल डाल देते हैं, लेकिन इसमें गाजरें हैं और आलू हैं। आलू भी जल्दी गल जाएंगे लेकिन गाजरों को थोड़ा टाइम लगेगा। तो लो फ्लेम पर रख के हमने इसको पकाना है। जब इसको बॉयल एक आ जाएगा तो बॉयल आने के चार से पाँच मिनट तक हमने इसको पकाना है ताकि गाजरें ख़ास तौर पर अच्छे से गल जाएं। वैसे तो दही भल्लों की कंप्लीट recipe है मेरे चैनल पर। दही भल्ले बनाने के लिए जो दही है उसकी एक बेस तैयार करनी पड़ती है। आपने देखा मैंने दही में थोड़ा सा दूध, थोड़ी सी डबल क्रीम, थोड़ी सी चीनी और थोड़ा सा ही एक पिंच सॉल्ट का शामिल किया है, यानी नमक का, और उसको मिक्स कर लिया और ये योगर्ट की एक बेस तैयार हो जाती है। इसके बाद आप इसमें मैंने, आपने देखा मैंने प्याज को धोकर इसमें शामिल किया, हरा धनिया, हरी मिर्चें और जो बल्लियाँ इसको निचोड़ के इसमें डाल दें तो फिर देखें भल्लों का क्या टेस्ट बनता है। बिना चीनी, नमक के, दूध के आ, या डबल क्रीम ऑप्शनल है, डबल क्रीम कोई इतनी ज़रूरी नहीं है, लेकिन ये इसके फ्लेवर को रिच बना देती है। ख़ास तौर पर चीनी और नमक इसकी बेस है, इसके बगैर अगर आप दही भल्ले मिक्स करेंगे तो उसमें कोई इतना टेस्ट नहीं आएगा। ये कुछ एक खाने के सीक्रेट होते हैं जो बाज़ार में बनाने वाले जानते हैं और इसी वजह से बाज़ार का खाना हमें बहुत मज़ेदार लगता है। घर पे हम बनाते हैं तो हमसे नहीं बनता, तो कुछ एक ये हिडन सीक्रेट होते हैं। सिर्फ नमक और चीनी डालने से ही इसकी बेस जो है वो मज़ेदार हो जाती है। और आपने देखा गाजरें और आलू गल चुके हैं मेरी बातों बातों में। और जो चावल हैं ये आधा घंटा पहले ही मैं भिगो के रखती हूँ, चाहे चावल मैं सादे ही क्यों ना पकाऊँ। और चावलों को एक दफ़ा मिक्स कर देना है और इसका नमक चेक कर लें, मुझे थोड़ा सा नमक कम लगा तो वो मैंने और डाल दिया। चावलों में नमक सही होना चाहिए, कितने ही अच्छे चावल बने हों अगर नमक कम है तो आप खा नहीं सकते, क्योंकि ये जो चावल है ना इसके साथ किसी सालन की ज़रूरत नहीं है। आ, किसी भी किस्म का पुलाव जो है मुझे पर्सनली वो एज़ it is ही अच्छा लगता है, या शामी उसके साथ खा लें तो ठीक है, थोड़ा सा धनिया पुदीने की चटनी होगी या दही भल्ले हो गए, सालन के साथ तो उसका टेस्ट जो है ना वो गुस्सा चढ़ जाता है दोनों चीज़ों को, चाहे वो सालन का भी जायका ख़राब हो जाता है और पुलाव का भी जायका ख़राब हो जाता है। ऐसा मेरा मानना है, क्योंकि हर इंसान का अपना एक अलग टेस्ट होता है, अपनी एक अलग पसंद होती है। और इसके साथ शामी कबाब हों तो फिर तो क्या ही बात है, और सर्दियों की दोपहर का जो है लंच भरपूर हो जाएगा।
चावलों को 10 से 15 मिनट दम देने के बाद भी अक्सर ऐसा लगता है चावल थोड़े से गीले गीले से हैं, तो मसला कोई नहीं होता। आप चावलों को मिक्स करें और दोबारा से तीन से चार मिनट या पाँच मिनट उसको दम पर और रख दें तो चावल बिल्कुल तैयार हो जाते हैं, या जितना दम आपको चाहिए होता है पंद्रह मिनट में वो रेडी हो जाता है। ये कुकीज़ का टिन है जो कि कोस्को से मिलता है। आम स्टोर पर ऐसी कुकीज़ शायद मैंने देखी नहीं, हो सकता हो या डिफरेंट काइंड की हो। आ, ये बहुत ही अच्छी कुकीज़ हैं क्योंकि विंटर सीज़न है, उस लिहाज से ही ऐसे पैकिंग की जो कुकीज़ बिस्किट वगैरह हैं वो कोस्को पर आते हैं। ये पफ पेस्ट्री के हैं, क्रीम के हैं, in तमाम में स्टफिंग है चॉकलेट की, बटर क्रीम की, तो ये बहुत ही मज़े के हैं और सर्दियों के सीज़न में हम ये ज़रूर ही खाते हैं। इसमें चार किस्म के बिस्किट हैं। जी हाँ, ये देखें चार किस्म के हैं और हर बिस्किट की एक एक दो दो पैकिंग है। और ये देखें, ये मैंने अपने खाने के लिए खोला है और बच्चों को मैं अलग से चाय बना के दूं तो वो पीते नहीं हैं। जब मैं बनाऊं अपने लिए तो वो सारे कहेंगे बस हमने इसी कप में से पीनी है। मैं कह रही हूँ कि मैं बना देती हूँ या तुम लोग ये पी लो, मैं अपने लिए बना लेती हूँ। कहते नहीं आ, फिर हम ये भी नहीं हम पिएंगे। तो हम तीनों माँ बेटियाँ जो हैं एक ही कप में जो है चाय पी रहे हैं। अच्छा जी, ये है करेले का जूस बना रही हूँ मैं। आपने देखा करेले की टिप एंड टेल जो है वो मैंने काट दी है और करेले को अच्छे से आपने वॉश कर लेना है ठंडे पानी से और इसको इसी तरह जूसर में डाल के इसका हमने जूस जो है वो निकाल लेना है। ये देखिए इसका जूस जो है वो निकल आएगा और तकरीबन एक टेबल स्पून पानी जो है वो इसमें मैं और डाल देती हूँ ताकि जितना भी इसका जूस बच गया है वो भी अच्छे से रिंस होकर निकल आए, करेले का जूस ज़ाया ना हो। अक्सर हमारा पेट फूल जाता है या बढ़ जाता है, हमें लगता है कि हमारा पेट बड़ा हुआ है, वो ब्लोटिंग की वजह से बढ़ जाता है, हमारे पेट में गैस या हवा हो जाती है, लेमन वाटर पीने से वो हवा निकल जाती है, लेकिन करेले का जूस जो है वो बढ़े हुए पेट को गायब कर देता है, बिल्कुल ख़त्म कर देता है। यकीन जानिए ये इतने एक करेले का जूस है, इसको पीने में 10 से 15 या 20 सेकंड लगेंगे और वो 10 से 20 सेकंड आपके 24 घंटों में बदतरीन सेकंड होंगे, बदतरीन टाइम होगा कि ये इतना कड़वा है। इसको पीते ही जो मुंह का जाविया बदल जाता है ना, उससे पता चलता है कि कोई बड़ी ही बदमज़ा चीज़ खा ली है या पी ली है। लेकिन इसके बेनिफिट इतने अमेजिंग है कि एक पहले दिन आप इसको पिएंगे तो आपके पेट में जितनी भी गैस हवा है या बड़ा हुआ पेट है वो आपको फ़ील होगा कि जैसे पेट ख़त्म हो चुका है, इतना फ़ायदेमंद है ये। और इसको पीने का टाइम क्या है, इसको निहार मुँह आप नहीं पी सकते हैं क्योंकि ये तबीयत ख़राब करता है। निहार मुँह लेमन वाटर पिया जा सकता है लेकिन इसको नहीं पी सकते। इवन ग्रीन टी भी निहार मुँह पिए ना सुबह सुबह बिना कुछ खाए तो वो भी तबीयत ख़राब कर देती है। अच्छा अभी देखें ये जो इसका पील निकला है ना, मैं ये भी नहीं फेंकती हूँ। प्याज का टमाटर का मसाला तैयार करें, नमक मिर्च हल्दी उसमें डालें। जिस तरह भिंडी भिंडियाँ भिंडियाँ जिस तरह भिंडियाँ बनाते हैं उस तरह इस करेले को हम प्याज के टमाटर प्याज और टमाटर के मसाले में डालकर मैं पका लेती हूँ और ये इतनी मज़ेदार ये सब्ज़ी तैयार हो जाती है वेट लॉस के लिए। मैं बनाती रही हूँ लेकिन अभी मेरा जी नहीं चाह रहा तो मैं इसको नहीं बना रही हूँ। मैं इसको कब पीती हूँ? सुबह का नाश्ता जो है वो सुबह उठ के जल्दी करें, अबाउट सात आठ बजे तक सुबह का नाश्ता कर लें। मतलब ये कि सुबह का नाश्ता करने के तीन घंटे बाद आपने इसको पीना है और इसको पीने के डेढ़ से दो घंटे बाद जो है दोपहर का खाना खाना है। और कोशिश करनी है कि सुबह के वक्त ही इसे पिएँ, आफ्टरनून या शाम को या रात को बिल्कुल मत पिएँ, ये तबीयत ख़राब कर सकता है। आ, शुगर के पेशेंट के लिए ये बहुत ही कारामद चीज़ है, ये शुगर लेवल को कम करती है और हमारे जिस्म में जो फ़ैट है, जो चर्बी है, जो भी अगर इवन एलर्जी है उसको ये ख़त्म करेगी। इसके बहुत से बेनिफिट हैं, मैंने गूगल पे बहुत से इसके आर्टिकल पढ़े हैं तो मैं इसको जो है पीती हूँ। अभी क्योंकि सर्दी का मौसम आ गया है तो थोड़ा सा कम कर दिया मैंने। ये विटामिन सी की बॉडी शॉप से मैं फेस क्रीम लेकर आई थी जो कि अब मैंने आपको पहले भी दिखाई है। ये ड्राई एंड डल स्किन के लिए है। मेरी स्किन काफ़ी ड्राई है, बहुत लाइट वेट सी है, लेकिन अभी जैसे बहुत ज़्यादा सर्दी है तो स्किन जो है इसको लगाने के बाद भी काफ़ी ड्राई हो जाती है और इसको बार बार लगाना पड़ता है। तो ड्राई स्किन जो है वो काफ़ी विजिबल सी हो जाती है इसको लगाने के बावजूद। तो बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम विंटर के लिए ये इतनी सूटेबल नहीं है, तो मैं ये लगाती हूँ। ये है कोस्को से मैं लाई हूँ, ऑर्गेनिक वर्जिन कोकोनट ऑयल है। ऑर्गेनिक कोकोनट ऑयल है जो कुकिंग के लिए भी इस्तेमाल होता है, यकीनन ये कुकिंग के लिए ही इस्तेमाल होता है, लेकिन आप इसको अपने चेहरे पर भी लगा सकते हैं। मैं इसको बालों पर भी लगा लेती हूँ, अपने भी, अपनी बेटियों के भी। और इसको मैंने इस तरह छोटे से पॉट में रखा हुआ है, ये देखें। और ये सॉलिड ठीक है, थोड़ा सा जितना भी आपको चाहिए मैं इसको हाथ पर लगा लेती हूँ और हमारी जो नेचुरल हीट है हमारी बॉडी की उससे ये मेल्ट हो जाता है। और इसको फेस के ऊपर लगा लें और जितनी भी ड्राई स्किन है वो इस तरह गायब होगी। और मैं इतनी हैरान हुई। ड्राई स्किन के लिए कोकोनट ऑयल सबसे बेस्ट है कि वो अच्छी क्वालिटी का हो, ये बहुत ही अच्छा मुझे लगा है।
समरीन खान, आपके फ़ीडबैक के लिए बहुत शुक्रिया। आपका फ़ीडबैक मुझे हमेशा ही मिलता है, बहुत शुक्रिया। तो बस यहीं तक है मेरा ये आज का भी व्लॉग। आई होप आपको अच्छा लगा हो। अगर पसंद आया है तो इसको लाइक ज़रूर करें। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया तो इसको Subscribe ज़रूर कीजिए। अपना और अपनों का बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।